नमस्कार दोस्तों, राहुल शास्त्री हाजिर हूं मैं और स्वागत करता हूं आप लोगों का अपने चैनल के अंदर। जिस टॉपिक के बारे में आज हम चर्चा करेंगे, शनि की साढ़े साती। बहुत लोगों का मेरे पास रिस्पॉन्स आया और वाकई बहुत ही महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है ज्योतिष की नजर से, तो आज इसके बारे में चर्चा कर लेंगे। बहुत ही सटीक और बहुत ही आसानी और बहुत ही बेसिक तरीके से मैं आपको समझा सकता हूं कि शनि की साढ़े साती क्या होती है। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, शनि की साढ़े साती जब आती है तो कोई डरने की बात नहीं, ये जरूरी नहीं कि शनि की साढ़े साती आएगी तो आपको दिक्कत होगी। अगर कुंडली के अंदर शनि आपकी योग कारक है, योग कारक का मतलब अगर आपकी कुंड, आपकी जो लगन है वो वृषभ लगन है, तुला लगन है, मिथुन लगन है, कन्या लगन है, मकर लगन है और कुंभ लगन है, इन लगन के अंदर शनि योग कारक हो जाते हैं और वो केंद्र में यानी पहले, चौथे और सातवें, सातवें के साथ साथ दसवें, पांचवें और नौवें, दूसरे, ग्यारहवें, इन भाव के अंदर अगर बैठे हों तो ज्यादातर वो अच्छे ही रिजल्ट आपको देंगे। तो ये जरूरी नहीं कि शनि आपको गलत रिजल्ट दें। शनि ज्यादातर केस में, शनि की साढ़े साती में वो आपको अच्छे ही रिजल्ट देंगे। पर अगर वो कुंडली के अंदर योग कारक नहीं है और वो तिरिक भाव में है, फिर कहीं ना कहीं इसके कष्ट देखे गए हैं। तो आज हम उसके बारे में हम चर्चा कर लेंगे कि कौन-कौन से वो लक्षण होते हैं और क्या आप उसके उपाय कर सकते हो। तो सर्वप्रथम आप देखिए इसकी शनि की साढ़े साती होती कैसे है। और एक चीज मैं और बता दूं, दो शनि की साढ़े साती होती है, एक चंद्र शनि की साढ़े साती और एक सूर्य साढ़े सात, शनि साढ़े, शनि साढ़े साती। ज्यादातर 90% केसेस में हम चंद्र को ही लेते हैं, क्योंकि चंद्र जो होता है, चंद्र से मन को देखा जाता है और मन ही खराब है तो सब कुछ गड़बड़, इसलिए सूर्य की साढ़े साती बहुत ही कम देखते हैं ज्योतिषकार। चंद्र से आपकी आर्थिक परेशानी होती है, आपकी खर्चे, मेडिकल पे जो एक्सपेंसेस होते हैं चंद्र में वो देखे गए हैं, मानसिक और शारीरिक दिक्कत होती है, कुटुंब से लड़ाई होती है। सूर्य साढ़े साती के अंदर आपको मान सम्मान की हानि, व्यापार में दिक्कत, नौकरी में दिक्कत, आत्मबल के अंदर कमी, ये सब चीजें देखी जाती है। तो जिस तरह से चंद्र की कैलकुलेशन होती है उसी तरह से सूर्य की भी कैलकुलेशन हो जाएगी। तो फिलहाल हम एग्जाम्पल ले लेते हैं चंद्र वाला। तो देखिए <coughs> इसके तीन चरण होते हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि जैसे ही आप लगन में जाओगे, ये दो तरह से आप देख सकते हो, या तो चंद्र कुंडली हो या लगन कुंडली हो। मैं आपको लगन कुंडली का एग्जाम्पल ले बता देता हूं। अगर आप जैसी लगन कुंडली को देखोगे और चंद्र आपको कहीं पे भी मिल गया, चंद्र यहाँ पे है, चंद्र यहाँ पे विराजमान है, सपोज करो चंद्र लगन में ही विराजमान है, तो जैसे ही आप गोचर खोलोगे तो गोचर में भी सेम चार्ट होता है। और अगर शनि मूव करते हुए जहां पे चंद्र है, जिस भाव के अंदर चंद्र है उससे पिछले वाले भाव में आ जाए, तो सपोज करो अगर चंद्र यहाँ पे विराजमान है और गोचर में शनि यहाँ पे बैठे हैं, यहाँ पे आ गए, एक राशि के अंदर शनि ढाई साल चलते हैं, तो कौन कौन से, अगर शनि यहाँ पे आ गए तो ये वाला भाव, ये वाला भाव, ये वाला भाव, यानी जहां पे चंद्र विराजमान है उससे पिछला वाला भाव, और जहां पे चंद्र विराजमान है वो वाला भाव, और चंद्र से अगला वाला भाव, इन तीनों भाव के अंदर जब शनि आएंगे तो ये समझ लीजिए इसे कहते हैं शनि की साढ़े साती। तो तब आपको शनि की साढ़े साती का प्रभाव देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे शनि ढाई साल रहेंगे, यहाँ पे शनि ढाई साल रहेंगे, यहाँ पे ढाई साल रहेंगे, और जब इस भाव के अंदर आ जाएंगे तो शनि की साढ़े साती खत्म हो जाएगी। आपको मैं फिर समझाता हूं, अगर शनि यहाँ पे भी हो सकते हैं, नहीं चंद्र यहाँ पे भी हो सकते हैं। सपोज करो चंद्र यहाँ पे है सप्तम भाव के अंदर, और शनि ढाई साल एक राशि के अंदर रहते हैं, मूव करते करते भ्रमण करते करते सपोज करो शनि यहाँ पे आ गए, तो जैसे ही शनि यहाँ पे आएंगे तो आपको शनि की साढ़े साती शुरू हो जाएगी। तो ढाई साल यहाँ पे रहेंगे, फिर ढाई साल यहाँ पे रहेंगे, तो टोटल ड्यूरेशन पांच साल, और फिर इससे अगले भाव में जाएंगे तो ढाई साल, तो ढाई साल, ढाई साल, ढाई साल, टोटल साढ़े सात साल हुई। तो टोटल जो इनका ड्यूरेशन रहता है, यानी एक राशि में ढाई साल रहेंगे जो चंद्र से पिछले वाली जो भाव है, और चंद्र के अंदर रहेंगे ढाई साल, और चंद्र से अगले वाले भाव के अंदर, तो टोटल ड्यूरेशन हुआ साढ़े सात साल। इसे शनि की साढ़े साती बोलते हैं। तो जैसे कि हम फिर एक एग्जांपल ले लेते हैं, मैं आपको इनके चरण भी बता देता हूं। तो इनके तीन चरण होते हैं टोटल। तो जैसे अगर चंद्र यहां पे है और शनि यहां पे आ गए तो <coughs> क्या कैसे प्रभाव होंगे? अगर पिछले चरण में होंगे वो, यानी चंद्र से पहले भाव में है और शनि साढ़े साती आपको शुरू हो गई, तो ये आपका पहले चरण हुआ। इसमें आपको आर्थिक तंगी बहुत देखने को मिलेगी। आपकी जो कमाई है वो होगी दस रुपए और जो आपके खर्चे होंगे वो बीस रुपए होंगे। इससे आपको मानसिक दिक्कत आ जाएगी, मानसिक पीड़ा होगी, परेशानी होगी, कर्ज आपके ऊपर चढ़ जाएंगे। तो जो पहली साढ़े साती होती है, मैंने आपको मुख्य इसके और भी लक्षण होते हैं, पर जो मुख्य लक्षण है मैंने वो आपको बताया। तो जैसे ही शनि की शनि यहाँ पे ढाई साल खत्म करेंगे अपने ड्यूरेशन, और जहां पे चंद्र बैठे हैं वो वहां पे आ जाएंगे। और ये आप गोचर से देखेंगे, लगन में नहीं होता ये। जब गोचर से आप देखोगे और जब शनि घूमते घूमते चंद्र से पीछे आ जाए तो आप समझ लीजिए कि आपको शनि की साढ़े साती शुरू हो गई। तो यहाँ पे आपने ढाई साल पहले चरण मैंने बताया, और जैसे ही ढाई साल इसमें रहेंगे वो, यानी जिसमें चंद्र है उस भाव के अंदर आ गए, उस टाइम पे आपको देखने को मिलेगा कि आपकी जो मेडिकल एक्सपेंसेस हैं उस पे आपके बहुत ज्यादा पैसे खर्च हो रहे हैं, आपके कुटुंब के अंदर आप खुद बीमार बहुत होंगे, आपके पैसे बहुत लगेंगे। एक तो उससे पहले आपके इतने पैसे वैसे खर्च हो जाएंगे, आपको ऋण लेना पड़ रहा है, और जो नेक्स्ट स्टेप आया तुरंत आपको मेडिकल एक्सपेंसेस पे खर्चा करना पड़ेगा, कुटुंब पे पैसा खर्चा करना पड़ेगा, तो ये और ज्यादा दिक्कत की बात हुई। और जैसे ही शनि इस भाव से निकलकर तीसरे भाव में पहुंचेंगे, यानी तीसरे चरण के अंदर, तीसरे चरण के अंदर आपका क्या होगा, मन मुटाव होगा, लड़ाई झगड़े होंगे, परिवार कुटुंब से आप में दिक्कत आएगी, संतान से लड़ाई होगी, पिताजी से लड़ाई होगी, और जमीन विवाद के केस भी देखे गए हैं। तो इस तरह से जो है वो तीसरे चरण के अंदर ये सब चीजें दिखाई देती हैं। तो मैंने बताया इसके तीन चरण होंगे, किस तरह से देखी जाती है वो मैंने आपको समझा दिया, लक्षण मैंने आपको बता दिए। उपाय, उपाय मैं आपको बता देता हूं। अगर शनि की साढ़े साती आपको दिक्कत दे रही है तो इसके कुछ उपाय हैं। उपाय कैसे? एक तो शनिवार को आप आ, क्या करिए, शनि चालीसा पढ़िए और शनि देव को आ, सरसों के तेल जला के उनकी आराधना कीजिए, शनि चालीसा कीजिएगा। ये उपाय बहुत अच्छा है। दूसरा, आप पीपल के पेड़ के साथ चक्कर लगा के वहां पे सरसों का दीवा जला दीजिए। ये दो उपाय मैंने बताए जिससे कि शनि आपको अच्छे रिजल्ट देना शुरू कर देंगे। और साथ ही साथ इसका बीज मंत्र भी पढ़ सकते हैं, ओम सम शनिचराय नमः। तो ये मैंने कुछ चीजें बताई जिसका उपाय करने से आपको डेफिनेटली बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। अगर वो योग कारक हैं कुंडली के अंदर, फिर आपको कोई डरने की बात नहीं, फिर शनि आपको डेफिनेटली अच्छे परिणाम देंगे। शनि की साढ़े साती में बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं, बहुत लोग बहुत कामयाबी को, कामयाबी को भी छूते हैं। साथ साथ आपको कर्म फल में भी देखना है। देखिए, जैसे हर किसी ग्रह को एक, एक ना एक रिजल्ट मिला, एक ना एक कारक होते हैं, जैसे बुध होते हैं बुद्धि के लिए, गुरु होते हैं ज्ञान के लिए, और इसी तरह शनि जो होते हैं उनको न्याय और कर्म का भाव माना गया है। तो अगर आपके कर्म गड़बड़ है तो शनि की साढ़े साती में आपको डेफिनेटली दुष्परिणाम देखने को मिलेंगे। तो आपके कर्म भी अच्छे होने चाहिए, क्योंकि शनि को कर्म प्रधान माना गया है, वो कर्म के अकॉर्डिंग आपको फल देते हैं। तो दो चीजें हैं, अगर आपके योग कारक भी नहीं है और कहीं ना कहीं जिंदगी के अंदर आपके कर्म अच्छे नहीं रहे हैं, मदिरा पान आपने किया है और मीट वगैरह का सेवन किया है, तो भी आपको दुष्परिणाम देखे जा सकते हैं। तो दो तरह से मैंने बताया, दो कंडीशन में शनि आपको अच्छे रिजल्ट नहीं देंगे कुंडली के अंदर अगर वो योग कारक नहीं है और कर्म फल भी देखा गया है। तो अगर नहीं देखा तो मैंने आपको उपाय बता दिए कौन कौन से आपको उपाय करने हैं। तो शनि की साढ़े साती एक चंद्र की होती है और एक सूर्य की होती है। ज्यादातर चंद्र के ही ज्योतिषकार देखते हैं। सेम एग्जाम्पल है, जहां पे चंद्र होंगे उससे पिछले भाव में जब शनि आ जाएंगे गोचर के अंदर तो शनि की साढ़े साती शुरू हो जाएगी। तो पिछले वाले भाव में ढाई साल और जिसमें चंद्र है उसमें ढाई साल और फिर उससे अगले वाले भाव के अंदर ढाई साल, तो टोटल तीन चरण हुए। जैसे ही वो इन तीन से आगे निकल जाएंगे तो आपकी शनि की साढ़े साती खत्म हो जाएगी। तो ये मैंने बहुत आसानी से आपको बता दिया, आपको समझ में आ गया होगा शनि की साढ़े शनि की साढ़े साती क्या होती है। तो धन्यवाद मित्रों, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि आने वाली जो वीडियो होंगी वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी। धन्यवाद।